जम्मू कश्मीर और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में कोरोना के कारण मरे लोगों के परिजनों को सहायता के तौर पर पचास-पचास हजार रुपए देने के नियमों को मंजूरी दी गई है। पीड़ित परिवारों के आवेदन के एक महीने के भीतर उनके बैंक खातों में सीधी सहायता राशि दी जाएगी। आपदा प्रबंधन, सहायता प्रबंधन और पुनर्वास प्राधिकरण जम्मू कश्मीर ने नए नियमों को मंजूरी दी। वहीं लेह में भी इसके लिए अलग से आदेश जारी किया गया। जम्मू कश्मीर में अभी तक 4,476 लोगों की कोविड से जान गई है। वहीं लद्दाख में 214 लोगों की जान गई। आपदा प्रबंधन, सहायता प्रबंधन और पुनर्वास प्राधिकरण की ओर से जारी आदेश में कहा गया कि सहायता राशि स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स देगी। वहीं जिला उपायुक्त स्वास्थ्य विभाग के रिकॉर्ड के आधार पर ही सहायता राशि देंगे। सहायता राशि उन सभी परिवारों को मिलेगी जिनके घर का कोई सदस्य कोरोना के कारण मरा हो। इनमें वे परिवार भी शामिल हैं जिनके परिवार के सदस्य कोरोना प्रबंधन में लगे थे, लेकिन उनकी मौत भी कोरोना के कारण हुई। सभी को वैध मृत्यु प्रमाण पत्र देना होगा। नियमों के तहत जिला उपायुक्त जिले के आधिकारिक वेब पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन लिंक उपलब्ध करवाएंगे। स्वास्थ्य विभाग को अपने मुख्य स्वास्थ्य अधिकारियों, चिकित्सा अधीक्षकों के माध्यम से जिला उपायुक्तों को कोविड के कारण मरने वालों का रिकॉर्ड उपलब्ध करवाया जाएगा। जिला उपायुक्त एसडीएम और तहसीलदारों के माध्यम से आगे रिकॉर्ड की समीक्षा करेंगे। एक टीम मृतकों के घरों का दौरा कर उनकी रिपोर्ट देगी। 5 दिनों के भीतर एसडीएम ये रिपोर्ट जिला उपायुक्त को सौंपेंगे। जिला उपायुक्त इसके बाद सहायता राशि सीधे बैंक खातों को भेजेंगे। इसी तरह का आदेश जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी लेह ने भी जारी किया है।